Bigg Boss 17 खत्म होने के बाद से विनर और stand up superstar Munawar Faruqui काफी बिजी चल रहे हैं। म्यूजिक वीडियोस से लेकर उनके अपकमिंग शोज काफी कुछ लाइनअप में हैं, लेकिन बिग बॉस जीतने के बाद उनके इंस्टाग्राम लाइव से ज्यादा पॉपुलर क्या ही होगा। और अपने इंस्टाग्राम लाइव में उन्होंने कंटेस्टेंट से रिलेटेड और स्पेशली Mannara को टॉन्ट करते हुए कुछ बातें बोली, जिस पर Mannara ने फाइनली अपना साइलेंस तोड़ा। तो चलिए जानते हैं कि ऐसा क्या कहा munawar ने Mannara के बारे में और Mannara ने उस पर क्या जवाब दिया। लेकिन उससे पहले Her Zindagi को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Mannara और munawar के बीच की दोस्ती के चर्चे पूरे बिग बॉस सीजन 17 में हुए एंड बात इश्क मोहब्बत तक पहुंच गई थी। किसी ने इसे Mannara का एक तरफा प्यार बताया तो किसी ने कहा कि दोनों ही एक दूसरे से कहीं ना कहीं कनेक्टेड हैं और इसी रिश्ते ने घर के अंदर चीजें कॉम्प्लिकेट कर दी और यही कॉम्प्लिकेशन शायद बाहर भी देखने को मिला। शो के बाद Mannara ने अपने इंस्टाग्राम बायो पर Bigg Boss 17 winner in the female category लिखा और फिर बाद में बिग बॉस रनर अप तक लिख डाला, जिस पर नेटिजन्स ने उन्हें काफी ट्रोल किया। लेकिन बात यही नहीं खत्म हुई, क्योंकि munawar ने अपने लाइव में आकर Mannara की इस चीज पर टॉन्ट किया। munawar शो जीतने के बाद अपने इंस्टाग्राम पर लाइव आया और उन्होंने मजाक बनाते हुए कहा, औरा को जानते हो सब लोग, औरा एनआरआई कैटेगरी में विनर था, बस यही बताना था मुझे। नावेद जो था वो रनर अप था एनआरआई कैटेगरी में, वाइफ कैटेगरी में अंकिता विनर थी, हस्बैंड कैटेगरी में विक्की भाई। हालांकि munawar ने Mannara का नाम तो नहीं लिया, लेकिन ये मजाक उनके इंस्टाग्राम बायो की तरफ ही इशारा कर रहा है। munawar ने तो इस बात पर मजाक बनाया ही, वहीं औरा बिग बॉस पार्ट में विनर एनआरआई कैटेगरी का बैंड भी पहने हुए नजर आए। इससे साफ दिखा कैसे Mannara की ये एक लाइन उन्हें ट्रोल करने का जरिया बन गई। इस बात पर Mannara से जब एक इंटरव्यू के दौरान सवाल पूछा गया तो Mannara ने munawar के लाइव के बारे में क्लैरिटी देते हुए कहा, I will tell you very honestly, in my real walk of life और wherever I go people like to talk about me. I leave that kind of impression. It could be a very good impression. I cannot make everyone happy. It could be a very good impression, which mostly is. It can be a negative impression also. I don't get bothered about what people are talking about, but I was really having fun. Every day in Bigg Boss, I had a lot of joy and I didn't get upset. I am a very happy-go-lucky person, she further added. Mannara ने इस पूरे इंसिडेंट को काफी सपोर्टिंगली लेकर एटलीस्ट ये तो दिखाया कि उन्हें उन पर मजाक बनाए जाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप कमेंट में जरूर बताएं कि munawar का इस तरह मजाक बनाना सही था या नहीं, और जुड़े रहें Her Zindagi के साथ।